डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन क्लास geography में। आज का हमारा अध्ययन विषय है भारत का भूगोल और इसमें हम अध्ययन करेंगे भारत का भौतिक स्वरूप। ये हमारा सेकेंड क्लास है, तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। भारत को कितने भौतिक स्वरूपों में बांटा गया है ये बताइए आप सभी। तो भारत को मुख्य रूप से कितने भौतिक स्वरूपों में बांटा गया है? पांच भौतिक स्वरूपों में या पांच भौतिक वर्गों में। और एक कौन सा है? भारत का द्वीप समूह वाला क्षेत्र है जिसको मिलाकर के छह हो जाता है। तो इसका अध्ययन करते हैं। फर्स्ट कौन सा है? भारत का पर्वतीय क्षेत्र जिसको हिमालय पर्वतीय क्षेत्र भी बोलते हैं। फिर सेकेंड वाला कौन सा है? उत्तर भारत का विशाल मैदान, ये है। फिर तीसरा वाला कौन सा है? प्रायद्वीपीय भारत, हमारा प्रायद्वीपीय भारत है। फिर चौथे नंबर में है भारतीय मरुस्थल, ये वाला। फिर पांचवें नंबर में है तटवर्ती मैदानी क्षेत्र, ये हमारा तटवर्ती मैदानी क्षेत्र है। फिर छठवां कौन सा है? द्वीप समूह है, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप, व्हीलर द्वीप समूह, ये सभी द्वीप समूह जो है इसका अध्ययन करेंगे इसमें। तो आज के क्लास में हम ये वाला टॉपिक अध्ययन करेंगे, उत्तर भारत का पर्वतीय क्षेत्र, इसका अध्ययन करते हैं अभी। तो उत्तर भारत के जो पर्वतीय क्षेत्र है इसको कितने भागों में बांटा गया है ये पहले देख लेते हैं, इसके बाद इसका आगे का क्लास अध्ययन करेंगे। तो उत्तर भारत के जो पर्वतीय क्षेत्र है उसको चार भागों में बांटा गया है। कौन कौन से? एक है ट्रांस हिमालय, फिर सेकंड है बृहद या महान हिमालय, थर्ड है मध्यम हिमालय या लघु हिमालय, और फोर कौन सा है? शिवालिक हिमालय। इन चार भागों में बांटा गया है। सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे ट्रांस हिमालय का। उत्तर भारत का जो पर्वतीय क्षेत्र है इसमें सबसे पहला कौन सा है? ट्रांस हिमालय है। और ट्रांस हिमालय का जो निर्माण है वो हिमालय पर्वत के निर्माण से पहले ही हो चुका था। इसके अंतर्गत काराकोरम जो दर्रा है या काराकोरम पर्वत श्रेणी है दोनों स्थित है। और इसके साथ साथ ही जो लद्दाख है, लद्दाख श्रेणी, कैलाश पर्वत और जास्कर श्रेणी, ये सभी इसके अंतर्गत है। और इन तीन श्रेणियों पर वनस्पति का अभाव पाया जाता है, ये इसकी मुख्य विशेषता है। फिर है जो काराकोरम श्रेणी है, इसकी सर्वोच्च श्रेणी, यह ट्रांस हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी है या उत्तरी श्रेणी है, सॉरी सबसे उत्तरी श्रेणी है, यानी कि सबसे उत्तर में है। और भारत की सबसे ऊंची चोटी जो कि वर्तमान में पीओके में है, केटू या गाडविन ऑस्टिन बोला जाता है इसको, माउंटेन है ये, गाडविन ऑस्टिन माउंटेन या केटू माउंटेन। यह किसमें स्थित है? ट्रांस हिमालय में स्थित है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? 8611 मीटर इसकी ऊंचाई है। फिर है काराकोरम श्रेणी पर चार प्रमुख विश्व प्रसिद्ध हिमनद है, जिसमें कौन सा है? सियाचिन, बाल्टोरा, बेफो और हिस्पर। इसका डायग्राम लास्ट में अध्ययन करेंगे तो उसमें दिया हुआ है। इसमें ये आपका हिमालय वाला जो क्षेत्र है वो वाला है, ठीक। इसमें यहाँ पर आपका जो है वो काराकोरम जो श्रेणी है वो है, और इसके बाद इसमें कौन सा है, यहाँ पर आपका सियाचिन ग्लेशियर है, फिर बोल्टोरा जो ग्लेशियर है वो है, फिर बेफो ग्लेशियर है, और इसके बाद हिस्पर ग्लेशियर है। इसमें चार ग्लेशियर स्थित है, ठीक। अब आगे अध्ययन करते हैं, लास्ट में इसका डायग्राम भी मेंशन कर दिए हैं, उसमें मिल जाएगा आपको। फिर सेकंड कौन सा है, लद्दाख श्रेणी। काराकोरम के बाद लद्दाख श्रेणी है। काराकोरम श्रेणी कौन से में देखे थे, ये हमारा काराकोरम श्रेणी है। इसके नीचे क्या है, लद्दाख श्रेणी है। लद्दाख श्रेणी की विशेषता के बारे में अध्ययन करते हैं। विश्व की सबसे बड़ी ढाल वाली चोटी इस लद्दाख श्रेणी में ही स्थित है, उसका नाम क्या है, राकापोशी। ये इसी के अंतर्गत स्थित है, इसी श्रेणी में है। लद्दाख श्रेणी दक्षिण पूर्व की ओर कैलाश श्रेणी के रूप में स्थित है और यह श्रेणी जो है सिंधु नदी व इसका जो सहायक नदी वगैरह है उनके बीच जल विभाजन का कार्य करता है। फिर है जास्कर श्रेणी। यह ट्रांस हिमालय की सबसे दक्षिणी श्रेणी है, यानी कि जो ट्रांस हिमालय है इसमें तीन पर्वत श्रेणियां हैं। कौन कौन सा है, काराकोरम श्रेणी, लद्दाख श्रेणी और जास्कर श्रेणी। तो ये क्या है, सबसे नीचे वाला श्रेणी है ट्रांस हिमालय का। इसमें नंगा पर्वत इस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है और लद्दाख व जास्कर श्रेणी के बीच से सिंधु नदी बहती है, यानी कि ये क्या है हमारा लद्दाख श्रेणी है और ये जास्कर श्रेणी है। इसके मध्य क्या बहता है, सिंधु नदी इसके मध्य से प्रवाहित हो रहा है, ठीक। अब क्लास आगे बढ़ाते हैं। फिर आ गया वृहद हिमालय। हम अभी किसका अध्ययन किए हैं, लद्दाख हिमालय का अध्ययन कर लिए हैं। अब किसका अध्ययन करेंगे, वृहद हिमालय का अध्ययन करेंगे। वृहद हिमालय का जो विस्तार है वो कहाँ तक के है, नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बारवा जो पर्वत है वहां तक की है। और इसकी कुल लंबाई कितनी है, पच्चीस सौ किलोमीटर तक की है। और इसकी औसत ऊंचाई जो है वो है इकसठ सौ किलोमीटर तक की, सॉरी इकसठ सौ मीटर तक की। विश्व की सर्वाधिक ऊंची जो चोटियां हैं, पर्वत श्रेणियां जो है वो इसी में पाई जाती है, जैसे कि माउंट एवरेस्ट, ये विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस इसकी ऊंचाई है मीटर में। ये किसमें है, हमारे जो वृहद हिमालय या महान हिमालय है इसी में स्थित है। फिर है कंचनजंगा, ये आठ हजार पाँच सौ अंठानवे मीटर है और ये हमारे सिक्किम वाले क्षेत्र में स्थित है। फिर है मकालू, मकालू आठ हजार चार सौ इक्यासी मीटर का है। धौलगिरी, अन्नपूर्णा, नंदा देवी और नंगा पर्वत, ये सभी उच्च ऊंची चोटियां हैं जो कि हमारे महान या वृहद हिमालय में स्थित है। एवरेस्ट को पहले तिब्बत में चोमोलुंगमा इस नाम से जाना जाता था, जिसका अर्थ है पर्वतों की रानी। हमारे जो माउंट एवरेस्ट है उसका नाम ये था पहले, फिर वर्तमान में माउंट एवरेस्ट कहा जाता है, ठीक। तो ये हो गया इसका। फिर आगे बढ़ते हैं।
आगे है लघु हिमालय, लघु हिमालय, ठीक। फिर लघु हिमालय में क्या है? लघु हिमालय जो है महान हिमालय के दक्षिण में तथा शिवालिक के उत्तर में स्थित है, यानी कि इसका विस्तार है। इसके अंतर्गत कई श्रेणियां पाई जाती हैं, जैसे कि पीर पंजाल, धौलाधार और नागा डिब्बा, कुमायूं, महाभारत वाला क्षेत्र। ये सभी कहाँ का है? ये पीर पंजाल जो पर्वत श्रेणी है वो कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है। धौलाधार ये भी हिमाचल प्रदेश वाला जो क्षेत्र है उसमें है। फिर है नागडिब्बा, ये उत्तराखंड में है। कुमायूं उत्तराखंड में है। फिर महाभारत वाला जो क्षेत्र है वो नेपाल में स्थित है। ये सभी इसके अंतर्गत की श्रेणियां हैं। इसके बाद है लघु हिमालय तथा महान हिमालय के बीच कई घाटियां भी पाई जाती है, जिसमें कौन सा है? एक है कश्मीर घाटी जो जम्मू कश्मीर में स्थित है। फिर है कुल्लू कांगड़ा घाटी, ये प्रसिद्ध है जहाँ पर लोग सैलानी जाते हैं। कश्मीर घाटी, कुल्लू कांगड़ा घाटी, काठमांडू की घाटी ये नेपाल में स्थित है। तो ये इनकी स्थिति है। ये सभी जो घाटियां है वो लघु हिमालय के अंतर्गत है। फिर है लघु हिमालय अपने स्वास्थ्यवर्धक पर्यटन स्थलों के लिए प्रसिद्ध है। इसके अंतर्गत बहुत सारे स्वास्थ्यवर्धक जो पर्यटन केंद्र है वो स्थित है। कौन कौन से है? कुल्लू है, मनाली है, डलहौजी है, धर्मशाला है, शिमला है और जो मसूरी वगैरह है, ये सभी इसी के अंतर्गत स्थित है। यानी कि इतने सारे पर्यटन स्थल है कि विश्व से लोग यहाँ भ्रमण करने के लिए आते हैं। इसके बाद है नेक्स्ट टॉपिक हमारा लघु हिमालय की श्रेणियों की जो ढाल है उन पर शीतोष्णकटिबंधीय घास पाए जाते हैं, यानी कि घास की मैदान, जिन्हें जम्मू कश्मीर में मर्ग बोलते हैं। और इसका पूरा नाम क्या है? गुलमर्ग, सोनमर्ग इस नाम से जाना जाता है। और उत्तराखंड में बुग्याल व पयार कहा जाता है। ये इसकी मुख्य विशेषता है, याद रखेंगे। फिर चौथा कौन सा है? शिवालिक या बाह्य हिमालय। अब शिवालिक या बाह्य हिमालय की क्या विशेषताएं हैं, इनका अध्ययन कर लेते हैं। यह लघु हिमालय के दक्षिण में स्थित है। यह लघु हिमालय के दक्षिण में स्थित है, ये हो गया। फिर शिवालिक और लघु हिमालय के बीच स्थित घाटियों को पश्चिम में दून कहा जाता है, जैसे कि देहरादून, कोटली दून, पाटली दून, और पूर्व में द्वार कहा जाता है, हरिद्वार, इस प्रकार से उनका नाम दिया गया है। फिर शिवालिक को जम्मू कश्मीर में कश्मीर पहाड़ियाँ तथा अरुणाचल प्रदेश में डाफला, मिरी, अबोर, मिसमी पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। ये देखिए शिवालिक जो पहाड़ी है, हिमालय का जो शिवालिक श्रेणी है उसी को किस नाम से जाना जाता है? अरुणाचल प्रदेश में डफला, मिरी, अबोर, मिसमी के नाम से जाना जाता है। ये सभी पहाड़ी किसके हिस्से है? हिमालय पर्वत का ही नाम है। जो शिवालिक श्रेणी है, हिमालय पर्वत का नवीन वलित पर्वत है, उसका नाम है ये। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। डफला, मिरी, अबोर, मिसमी ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और ये जो हिमालय पर्वत की शिवालिक श्रेणी है उसी का नाम है।
एक चीज और ध्यान रखेंगे, हिमालय पर्वत को जो म्यांमार वाला क्षेत्र है, श्रीलंका सॉरी म्यांमार वाला क्षेत्र है और अंडमान निकोबार वाला क्षेत्र है, उस क्षेत्र में भी विस्तार है। उसको क्या कहा जाता है? ये पॉइंट आप लोगों के लिए क्वेश्चन मार्क है, यानी कि आप लोगों के लिए क्या है, ये होमवर्क है। तो इसे देख करके आएंगे क्या कहा जाता है, उसका एक नाम दिया गया है वहां पर, ठीक। तो वो आपके लिए होमवर्क। फिर है डायग्राम के माध्यम से इसका अध्ययन कर लेते हैं। ये हमारा सबसे पहला कौन सा है, ये जो है वो कौन सा पर्वत है हमारा, ट्रांस हिमालय का। फिर कौन सा है, बृहद या महान हिमालय का। इसके बाद कौन सा श्रेणी है हम लोग का, बृहद हिमालय के बाद मध्य या लघु हिमालय का। इसके बाद कौन सा है, शिवालिक हिमालय का। ये चार श्रेणी हो गया हमारा, चार भागों में बटा हुआ है हिमालय पर्वत जो है। फर्स्ट में क्या क्या अध्ययन किए थे हम, काराकोरम श्रेणी। काराकोरम श्रेणी में चार प्रमुख क्या देखे थे हम, ग्लेशियर देखे थे। वो ग्लेशियर कौन कौन से है, एक सियाचिन है, बल्टोरा है, बेफो है, हिस्पर है, ठीक। और इसमें एक प्रसिद्ध पर्वत भी है भारत के सबसे ऊंचा, जो कि वर्तमान में पीओके वाला क्षेत्र में स्थित है, ठीक। तो ये क्या है, केटू, गॉडविन ऑस्टिन यहीं पर स्थित है। इसके बाद कौन सा है, ये राकापोसी पर्वत है, ये नंदा पर्वत है आप लोगों का। और इधर बाकी के सभी पर्वत का स्थिति बताया हुआ है। ये नामचा बारवा पर्वत है, अरे पोटकाई बूम वाला पर्वत है, ये नागासाकी जो पहाड़ियां हैं वो है, मिजो पर्वत वगैरह है, गारो खासी जयंतिया वगैरह है। इतने पूरा मतलब कि जितने भी यहाँ के पहाड़ी वगैरह है वो सभी दिए हुए हैं। और ये यहाँ की पर्वत श्रेणियाँ भी यहाँ पर दर्शा दिए गए हैं। तो ये डायग्राम को आप स्क्रीनशॉट कर लेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही। अगले क्लास में हम जो इसकी सेकेंड वाला विभाजन है, उत्तर भारत का विशाल मैदान, इसका अध्ययन करेंगे।